कि जितने बच्चों का डेटा हमारे पास आया हुआ है उसमें कुछ छूटेंगे लेकिन मैक्सिमम जो हम देखेंगे कौन हायर एंकर जिनके कितने मार्स हैं तो मैरेट किसे सबसे अपनी जो एक्सक्टेटर बनेगी लेकिन इससे पहले के वीडियो में मैंने बताया था आपक लेकिन लाइक करना चाहिए सेलेक्शन हो ना हो लेकिन आप टेंशन से फ्री होंगे कि द्रॉप लेना पॉलेजी मिलेगा या नहीं चलो तभी हम बात करते हैं इस वीडियो में तो देखो यहाद इतने सारे बच्चे तो एलन के अकास के भी हैं तो मैं टोटली जो मैन कोच कोचिंग के अगर हम बात करें तो देखो एलन मद्यप्रदेश में एक बच्चे ने पहुंचाया था मिलेको पता नहीं कितनी सही है कितनी क्योंकि मैं किसी कोचिंग का प्रमेशन दुखर नहीं रहा हूं ठीक है यह स्रीप डेटा मेरिट के लिए है कटफ निकालने के में देख लेंगे थोड़ा बहुत आगे पीशिकार लेंगे तो इसमें एलन मद्यप्रदेश में 261 बच्चे हैं जिसके स्कोर जो 600 बच्चे होंगे ठीक है तो वह कैसे पता चलेगा जो ग्रूप बगएर में 300-400 बच्चे हैं तो इसमें पोल कराएंगे तब समझ भी आए जिसमें से 16 बच्चे 600 बच्चे हैं और भी आया मिंदौर है यह सब कोचिंग में जो है छोड़े बहुत बच्चे है ठीक है तो अबराल यहां पर यार बच्चे अगर हम देखें एलन और कास्प के जो मेजर ली तो उसमें क्या है 261 उसमें और 269 इसमें ठीक है अगर हम ए अगर हम मान के चलते हैं और भी होंगी काफी कोचिंग और कुछ बच्चे तो होंगे जो की ठीक है या फिर कोटा से पढ़के आए होंगे तो कोटा का अपने पास तो डेटा है नहीं जो MP के बच्चे कोटा पढ़ने गए तो वहां से अच्छा स्कूर लेकि आए तो वह त सबको मिलागी हम अभी कितना माल लेते हैं 600 अब यह 600 में जो है सारे के बच्चे अब साटे सारे के टेगरी में भी अगर मैंने पूल कर आया तो उसमें देखो कि मद्ध्रदेश में सीट कितनी है अब इतने वच्चे तो होगा देखना पड़ेगा कितनी और अभी जो सीड बढ़ने वाली है अगर हम अभी तीन कॉलेज को मान लें क्योंकि नॉटिफिकेशन तो सभी कहा बड़ तीन को सद्धान तिंग मंजूरी का है तो मानते हैं कि त अगर मान लोग बाद मिनिममम हंड्रेट सीड़ी तीनों में पनूजी तो थी अब उसको परसेंटेज कर निकालना जैसे कि पता है अब को तैन परसेंट एडवलूस की है तो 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 ज्यादा फरक नहीं बढ़ रहा थी ने मेडिकल कॉलेज पे ठेक है जैसे कि अगर मान ल सेट होंगी ना अगर इडवलूस के लिए उसमें से तो ठीक है यह तो सीड की बात हो गई की ठीक है अब हम इसमें से देखेंगे कि 600 बच्चे जो हैं इसमें ठीक है अभी अपने यहां पर मान लेते हम मैक्सिमम की या 400 बच्चे तो जो होंगे कम से कम जो क्या होंगे यू यह देखो इसका चार्ट अब यह चार्ट ऐसा है कि यह सबसे पहले देखो अभी हम इसमें क्या सैनिक कोटा की बात नहीं करेंगे ठीक है ना ही फ्रीडम फाइटर की बात करेंगे ना ही पी डबलुडी की है ना जी इस इस इन सब को निकाल देंगे हैं ना गॉर्बंट ऑफ अब उसमें भी जो 1647 है तो उसमें एक डेंटल कॉलिच गौवर्रमेंट का तो उसको हम निकाल देंगे 44 तो ठीक है 1647 में से 44 मानस कर दोगे तो वो सीटा जाएंगी हमारे पास ओपन ऐसे कैटेगरी वाइस देखोगे तो EWS में 165 में से 4 माइनस कर दोगे 236 264 में से 7 339 मे 31 में से 6 अगर हम माइनस कर दें तो कितना हो जा रहा 225 अब 225 OBC की सीट और केंडिडेट कितने यह पता है 400 के प्लस क्योंकि और भी बच्चे होंगे अपने पार सारे बच्चे थोड़ी आए और भी कोचिंग होगे कोई सेलफ एस्टेडी किया होगा किसी का ड्रॉप रहा प्लस के यह सीट ना मतलब 230 लेकिन बढ़ जाती है कैसे बढ़ती है देखो कि अगर मानलो की बाद एक जन्रल का बच्चा एक बच्चा और जन्रल वाले ने कितना लाया वालो की बाद 600 और जो बच्चा हो ला लिया 601 तो चैस्ट एक वाला जो ना जन्रल की सीट उठा ले जाएंगे वीची के जन्रल वालों से तो उनके तो सीट बढ़ जाएगी तीन सब्सक्ति तो लब ज्यादा नहीं फर्क बढ़ता और जन्रल की सीट क्या हो जाएंगी कम तो इसलिए जन्रल में तो इसमें दिखो सीट भी जादा है ठीक है तो कि इतनी है मानलो की बाद 600 बा सब्सक्राइब तो इस प्रकार से जो है हो जाता है अब इसको मेंटनेंस बैलेंस कैसे करेंगे बैलेंस ऐसे करेंगे कि आप 231 सीट वह सब्सक्राइब तो दोनों को हम एड़ गर दें 600 और 200 800 और 850 सीट मानलो ओवराल जो है ठीक है और इसके भी 40 सीट मानलो तो हम कम से कम 900 सीट मानले लेते हैं कि यार OBC और जनरल वाले बच्चों की हैं तो हमको जो है अभी जितने भी हमारे पास जो डेटा आ रहा है उसमें से यह समझ में आ रहा हमको की बच्चे 900 के प्लस तो MP में ऐसे नहीं है कि जिसके 600 प्लस मांक्स आए होगा अगर 900 बच्चे हमको मिल जाते हैं ना कि 600 वाले तो कटाफ 100 प्रसंट जो है 600 प्लस ही जाने वाली और जनरल की और EWS की पट अभी हमारे पास डेटा में कितना निकल के आया पास्तों से 600 बच्चे और जनरल का इसारी कटेगरी को देख रह जाएंगे और इससे ज्यादा भी हो सकते हैं ठीक है तो इसलिए जो है मतलब ऐसा तो नहीं होगा कि 900 यहीं बच्चे हो जाएंगे तो 300 बच्चे रहेंगे उससे कटप ठोड़ी डाउन होगी तो मतलब क्या हो जाएगा 600 के अरांड ही रहने वाली कटप मतलब की पिछले सा जो है वो बढ़िया है बांकि अभी एक्यूरेट फिर भी नहीं है हमारे पास लेकिन एंपी के डेटा से हमें ऐसे रैंक बना सकते हैं अगर आप लोग प्रशनली कमेंट मिलब स्कोर कार्ड सेंड करोगे तो उससे क्या होगा कि एथेंटी केशन हो जाएगा कि यार स्कोर तो एंपी स्टेट रैंक ठीक है ज्यादा वैरी नहीं करेगी अगर हम ऐसे अनुमान लगाने से क्या होगा पता हम सोचेंगे यार कि ठीक 600 अ मतलब आल इंडिया कोटर की यह से रैंक देखके उनकी देखके लगता होगा ना कि कॉटफ तो भाई 620 में भी नहीं मिले जितना ही यह डेटा होता है तो हम क्या रफली भी डेटा बनाएंगे ना तो बता लेंगे हम क्यार कि 690 के प्लस में रहने वाली है कि फिर उसके अराउंड वाले को भी मिल जाएगी यह 600 के बाहर जाएगी यह 590 के इधर रहेगी तो यह जो है मैं फैक्टर होता है यह सकते हैं तो इतने जो अबराल हमारे पास मैंन बच्चे हैं तो इसके बेस्ट भी अगर हम बनाते हैं तो यह क्या होगा हमारे पास एक्यूरेट मेंटलिस्ट तो नहीं लेकिन रफली बन जाएगी तो उसमें एक्जक्ट कर सकते हैं उसके लिए आपको मैनत करना पड़ेगा और डेडा हमारे पास महुचाना पड़ेगा ठीक है आपको ओविसी और जंदल के ऐसे बच्चे काउंट करना है जो कि भाई 900 से ज्यादा ना होगे तो 600 के प्लस तो कट बढ़ेगी तो इसमें देख लूँ अभी तक तो इतना ज्यादा नहीं हुआ है देखने को मिल रहा 600 मास के प्लस है और इसने जो प्रचाया था और भी है एलन बगएरा मैं यह को है ना जो साथ सो प्लस वाले कितने बच्चे हैं य यह निवजद आई है और यह बागी है यहां पर देख सकते हैं साथ सो दस वाले बच्चे हैं यह ना साथ साथ वाले साथ सो जाले कि ज्यादा नहीं कुछ बच्चे हैं तो आई होग कि आपको यह वीडियो समझ में आया होगा लेकिन या इसके लिए आपको यह करना लुड़ करना अपना स्कोर कार्ड तो हम एक अडिकेशन बता सकते हैं सही कुछ बच्चे क्या पोल में आपको बीकर देते हैं गलत भी कर देते हैं कि हमारा इतना है कम आली ज्यादा अब दाल ले तो इसके लिए वह यह रास्ता है तो आपको लाइक करते नहीं हो तो मोट अब आपको वीडियो अच्छ लगा और ऐसे वीडियो चाहिए तो सब्सक्राइब करके लाइक करके शेयर जरूब करें कि को जितने जाता बच्चे उतना जाता डटा उतना अच्छा आपके लिए सहीं जारब हरें जाहीं हुआ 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 है